चैनल और आज एक और आंसर राइटिंग सेशन है, लेकिन इस बार आंसर राइटिंग सेशन में हम UPSC नहीं पीएससी पे आंसर राइटिंग सेशन करने वाले हैं। और जैसा कि डिमांड थी, मैं स्पेशली लेके आया हूँ आपके लिए थ्री मार्कर्स जो MPPSC में बहुत ज़्यादा वेटेज रखते हैं और सिलेक्शन होने ना होने पे ये डिसाइड कर सकते हैं। तो जो क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेके आया हूँ वो मेनली पेपर टू के क्वेश्चंस हैं, जिसमें इकोनॉमी और polity का सेक्शन मैंने कवर किया है। तो देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। आप चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जो जो होता है सब कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे है वो है JUDICIAL REVIEW। अब देखिए, मैंने दो तरीके से लिखे हैं आंसर्स, आप दोनों तरीके में से कोई भी तरीका फॉलो कर सकते हैं। जनरली थ्री मार्कर्स में क्या होता है, आपको मिनिमम थ्री पॉइंट्स तो देने ही होते हैं अगर आपको नंबर चाहिए। कई बार ऐसा हो सकता है कि मान लीजिए कुछ क्वेश्चन आया, यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या है, उस केस में तो फिर फुल फॉर्म बस लिखेंगे और नंबर मिल जाएगा, तो ऐसा सिंपलिस्टिक केस भी आ जाते हैं कभी-कभी। लेकिन जब ये ऐसे सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं कि JUDICIAL REVIEW क्या है, FOOD SECURITY क्या है, एमएसपी क्या है, उस समय में आपको थोड़ा सा थ्री पॉइंट्स तो कम से कम बनाने चाहिए और थ्री लाइन्स ही आपको इसके लिए मिलेंगी। तो JUDICIAL REVIEW, ये जो डेफिनेशन मैंने यहाँ JUDICIAL REVIEW की डाली है, ये one of the most authentic Black law dictionary से डाली है। वो मैंने यहाँ मेंशन नहीं किया क्योंकि जगह आप समझते हैं बहुत कम है। तो शुरू करते हैं अपन। ऑलराइट, JUDICIAL REVIEW क्या होता है भाई? JUDICIAL REVIEW जो केंद्र सरकार या राज्य सरकारें कुछ नीतियाँ बनाती हैं, कुछ निर्णय लेती हैं, यदि ऐसे निर्णय को अगर वो उचित नहीं होता संविधान के आधार पर या मानव अधिकारों के आधार पर, तो उसको सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट दोनों दोनों में से कोई भी एक कोर्ट निरस्त कर सकता है या उसको नल एंड वॉइड घोषित कर सकता है। सिंपली हमने लिखा है the power of judiciary to review legislative and executive actions of government is called JUDICIAL REVIEW। अब आप ये क्यों नहीं लिख रहे हैं इज कॉल्ड JUDICIAL REVIEW? क्योंकि जगह ही नहीं है। आप इज कॉल्ड JUDICIAL REVIEW नहीं लिख सकते क्योंकि तीन नंबर में, तीन लाइन में आप क्या ही लिखोगे। और हमने बता दिया part three of article thirteen provides, इसको आर्टिकल थर्टीन प्रोवाइड करता है। और एक एग्जाम्पल कि एनजेएसी दो हज़ार चौदह में नलीफाई किया गया था, जो था आपका फोर्थ जजेस केस। एग्जाम्पल्स हर जगह ज़रूरी होते हैं फैक्ट्स के लिए। या तो एक तरीका ये होता है लिखने का, या एक तरीका हो सकता है आपका ये वाला। ये है फ्लो चार्ट का तरीका। JUDICIAL REVIEW, power of judiciary to review legislative and executive actions of government, then article thirteen part three, example NJAC nullified by the review. अब दोनों ही तरीके सही है, लेकिन अब वो डिपेंड आप पे करता है। मैं भी आपको एक नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाऊंगा FOOD SECURITY वाला, वहां पे फ्लो चार्ट वाला पैटर्न ज़्यादा सही साबित हुआ है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। FOOD SECURITY, खाद्य सुरक्षा क्या होती है? ये जो डेफिनेशन है भाई, ये वर्ल्ड बैंक की डेफिनेशन है, मेरी डेफिनेशन नहीं है, ठीक है। तो कोई ऑथेंटिक ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन डालोगे तो नंबर ज़्यादा मिलने के चांसेस होते हैं हमेशा। तो डेफिनेशन है All time physical, social and economic access to sufficient, safe and nutritious food for healthy lifestyle is called food security. कहने का मतलब है कि भौतिक, सामाजिक व आर्थिक रूप से हर समय व्यक्ति के पास जब पर्याप्त मात्रा में सुरक्षित व पोषक तत्वों से युक्त भोजन होगा उसको खाद्य सुरक्षा कहा जाता है। अब खाद्य सुरक्षा के ये जो FOOD SECURITY की डेफिनेशन दी है, इसमें चार डायमेंशन होते हैं। एक्सेसिबिलिटी मतलब आपकी पहुंच होनी चाहिए, स्टेबिलिटी मतलब निरंतरता होनी चाहिए खाना मिलने में, यूटिलाइजेशन खाने का उपयोग पूर्णता होना चाहिए, और अवेलेबिलिटी मतलब आपको हमेशा ही खाना उपलब्ध होना चाहिए। ये चार चीज़ें। एक्सेसिबिलिटी का मतलब है कि आपके पास एक्सेस है, आप वहाँ तक जा सकते हो। अवेलेबिलिटी का कि खाना उपस्थित है, स्टेबिलिटी निरंतर रूप से आ रहा है, यूटिलाइजेशन हम उसका उपयोग कर पा रहे हैं। चार कंपोनेंट्स हैं, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि मैं दो ही पॉइंट्स डाल पाया हूँ। तो जब मैंने इसको फ्लो चार्ट के फॉर्म में लिखा तो अब देखिए मैंने चार पॉइंट डाल दिए और इसमें मैं गारंटी से कह सकता हूँ मेरे को थ्री पूरे मिल जाएंगे, जस्ट बिकॉज मैंने मटीरियल बहुत ज़्यादा डाला है। आप देखिए यहाँ पे all time access, affordability and availability of safe nutritious food, ये पहला पॉइंट हो गया मेरा। दूसरा S D G second zero hunger, उसमें आता है कंपोनेंट्स, वही चार कंपोनेंट्स जो मैंने ऊपर बताए, और साथ ही साथ इंडिया की रैंक जो हंगर इंडेक्स में आई है 107, 122 में से, मतलब मैंने यहाँ पे चार चीज़ें अलग से डाल के दी हैं। इसके बाद आता है आपका role of CAG. ये polity का स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है कि CAG का क्या रोल होता है। भाई CAG का, अब देखिए CAG के रोल जो है वो लक्ष्मीकांत में लगभग 18 पॉइंट्स दिए हैं, तो वो तो लिखना यहाँ प्रैक्टिकल कुछ होगा नहीं। तो जनरली जो यहाँ पे चीज़ आएगी वो आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड ही लिखना पड़ेगा। Audit the spending of public money, submit audit reports to parliament and states, functions performed under article 149 and other role as entrusted by parliament. ये चार काम CAG करता है। हो सकता है ये आंसर और बेहतर फैक्ट्स के साथ लिखा जा सके, क्योंकि मेरे को पर्सनली इस आंसर में इतनी वैल्यू नहीं लगी कि मेरे को इसमें अराउंड टू मार्क्स से ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि और फैक्ट्स इसमें इनकलकेट किए जा सकते थे। इसके बाद एक लास्ट क्वेश्चन है DHOLAVIRA, ये history का क्वेश्चन है। आ, मेरे को ऐसे दिख गया तो मैंने डाल दिया ये DHOLAVIRA। अब क्या लिखेंगे आप DHOLAVIRA में? अब देखिए इसको मैंने फ्लो चार्ट के फॉर्म में लिखा है। पहले तो लोकेशन बता दी, रन ऑफ कच्छ गुजरात में है। फिर किसने ढूंढा है इसको, तो भाई जीपी जोशी साहब ने ढूंढा है 1967 में। फिर तीसरा पॉइंट है ये यूनेस्को की 40वीं साइट है, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन का हिस्सा है और इसका महत्व क्या है, ये वाटर मैनेजमेंट की बात करता है। हमने तीन नंबर में पांच पॉइंट दे दिए और पांचों के पांचों फैक्चुअल हैं और रेलेवेंट हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए नंबर मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। ऐसा हो ही नहीं सकता कि नंबर ना मिले, ठीक है। तो जैसा कि आप लोगों ने बोला था, मैंने एक क्विक थ्री मार्कर सेशन आप लोगों के लिए लेके आया है। अगर आपको ये सेशन पसंद आए और अगर आप और ऐसे सेशंस चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, वीडियो को शेयर करें और मुझे कमेंट सेक्शन पे बताएं कि यदि आप और ऐसे वीडियोस चाहते हैं तो मैं आपके लिए लेके आ सकूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।